स्वागत है दोस्तों आप सभी का Technical Divyang चैनल पर। दोस्तों अगर आप Samsung डिवाइस यूज़ कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं Samsung के उस डिवाइसेस की लिस्ट जिसको Samsung ने यहाँ पे लिस्टेड किया है Android Pie के अपडेट के लिए। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। अगर आपका डिवाइस Android Pie से नीचे है तो आप ज़रूर देखिए इस वीडियो को, क्योंकि हो ना हो आपका भी डिवाइस इस लिस्ट में आ जाए जिसे मिलेगी Android Pie का अपडेट। तो बने रहिए वीडियो में, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन वाले घंटी को क्लिक कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का अपडेट्स आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं Samsung के वो कौन-कौन से डिवाइस है जिसकी लिस्ट जारी की है Samsung ने Android Pie के अपडेट के लिए। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मंथ वाइज अपडेट की, आखिर की किस मंथ में कौन से डिवाइस को मिलने वाली है अपडेट। तो जनवरी महीने की अगर हम बात करें तो यहाँ पे गैलेक्सी Note 9 और गैलेक्सी S9 और गैलेक्सी S9 प्लस को मिलने वाली है Android Pie की अपडेट। वहीं फरवरी महीने में आपको सिर्फ एक ही डिवाइस को यहाँ पे लिस्टिंग किया गया है, यानी गैलेक्सी Note 8 को मिलेगी Android Pie का अपडेट। अगर हम मार्च महीने की बात करें तो Galaxy eight, S eight, S eight plus, यहाँ पे इन दोनों डिवाइसेस को मार्च में यहाँ पे मिलने वाली है Android Pie की अपडेट। अप्रैल में मिलेगी Galaxy Tab S four ten point five को और अप्रैल महीने में ही Galaxy A seven, Galaxy sorry Galaxy A six, Galaxy A six plus और गैलेक्सी A7 जो कि 2018 में रिलीज हुई थी, उस डिवाइस को अप्रैल के महीने में मिलेगी Android Pie की अपडेट। गैलेक्सी A8 प्लस को भी मिलने वाली है अप्रैल के महीने में। बात करते हैं गैलेक्सी A8 Star की, तो इस डिवाइस को भी मिलेगी Android Pie की अपडेट अप्रैल महीने में। A9 2018 में जो कि रिलीज हुआ था उसे भी मिलेगा अप्रैल में ही। और गैलेक्सी जे टू जिसे 2018 में रिलीज़ किया गया था उस डिवाइस को अप्रैल महीने में मिलेगी। गैलेक्सी जे टू कोर जो कि रिलीज हुआ था Samsung द्वारा, ये इसको भी मिलने वाली है अप्रैल महीने में, जो कि पिछले दिनों रिलीज हुई है। उसके बाद बात करते हैं गैलेक्सी जे फोर की, तो जे फोर को भी अप्रैल महीने में ही मिलेगी Android Pie की अपडेट। वहीं J6 प्लस और ऑन सेवन को भी मिलेगी अप्रैल महीने में, यानी कि मैक्सिमम डिवाइस को अप्रैल महीने में Android Pie की अपडेट मिलेगी। वहीं मई की बात करें तो यहाँ पे गैलेक्सी जे फोर प्लस और गैलेक्सी J6 और जे एट को मिलने वाली है मई महीने में Android Pie की अपडेट। जून महीने की बात करें तो यहाँ पे गैलेक्सी J7 जो कि 2017 में रिलीज हुई है और Galaxy J seven Duo, J seven Neo और ये तीनों डिवाइसेस को मिलेगी जुलाई के महीने में अपडेट। उसके बाद अगस्त में मिलने वाली है गैलेक्सी टैब एस थ्री जो कि नाइन पॉइंट सेवन है, उसको अगस्त महीने में मिलेगी। और गैलेक्सी टैब ए को मिलेगी Android Pie की अपडेट अक्टूबर के महीने में मिलेगी। और टैब ए जो कि 2017 वर्जन है उसको ही मिलेगी Android Pie की अपडेट। बात कर लेते हैं अक्टूबर महीने में एक और टैब ए टेन पॉइंट फाइव इंच को। तो कुल मिला के ये थे डिवाइसेस Samsung के जिनको मिलने वाली है पूरे 2019 के अंदर Android Pie की अपडेट और ये लिस्ट जारी किया ऑफिशियली Samsung ने। तो दोस्तों उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.